मुर्ख व्यक्ति ग्यानियों से भी कुछ नई सिख पता और ग्यानी मुर्खों से भी बहुत कुछ सिख लेता है जो व्यक्ति स्पास्ट और सीधी बात करता है उसकी वानी कड़वी जिरूर होती है लेकिन वो कभी किसी के साथ छल नहीं करता आदमी भगवान से लाखो करोलों की चाहत रखता है लेकिन जब मंदिर जाता है तो जेब में सिक्के ढूंडता है लोग आपकी पास तब नहीं आते जब आप डूखी हो बल्कि वो तब आते है जब वो खुद डूखी होते है ठोकर इसलिए नहीं लगती है कि इनसान गिर जाए ठोकर इसलिए लगती है कि इनसान संबल जाए जब कोई नया मिल जाता है तो पुराना रिस्ता ऐसे खत्म हो जाता है जैसे कभी थाई नहीं खुद को खराब कहिने की हिम्मत नहीं इसलिए लोग बोलते हैं चमाना खराब है एक बाद हमें से याद रखना की हाथ मिलाने वाले सभी सच्चे दोस्त नहीं होते अगर कोई व्यक्ती आपको छोड़ा नजर आ रहा है तो या तो आप उसे दूर से देख रहे हैं या फिर गुरूर से जीवन की सच्चाई आप कब सई थे ये कोई याद नहीं रखता आप कब गलत थे ये सब को याद रहता है आपका एक जूट आपके सारे सत्य से किये गए कार्यों को भी संका के दायरे में खड़ा कर दिता है परशन सा चाए जितनी कर लो अपमान सोच समझकर करना क्योंकि अपमान वो उधार है चौशर मिलने पर ब्याज सैथ लोडता है पत्थर में एक कमी है कि वो पिगलता नहीं है मगर एक खोबी भी है कि वो इनसान की तरह बदलता नहीं है पेशो की गर्मी अक्सर रिस्तों को चला देती है गिरना इसलिए भी जरूरी है इसे पता चलता है कि हाथ दामने वाले कितने हैं और साथ छोडने वाले कितने हैं ये बात दिमाग में बिठा लो जिन्दा हो तो निन्दा भी होगी क्योंकि तारीफे तो मरने की बाद हुआ करती है किसी को गुलत समझने से पहले उसके हालात को जरूर समझ लेना चाहिए छोटी सी होती है ये जिन्दगी इसे हस कर जियो क्योंकि लोट कर स्रिप यादे आती है वक्त नहीं हर चीज उठाई जा सकती है सिवाए गीरी हुई सोच के आपके अक्राम ही आपकी पाइचान बनाते है वर्नाये की नाम के हजारों लोग होते है अच्छाई और सच्चाई चापुरी दुन्या में डूंड लोग अगर खुद में नहीं है तो कहीं नहीं मिलेगी झापके अच्छाई आपके अच्छाई बनाते है